चलिए जी थैंक्यू सो मच फॉर कमिंग बैक मिर राम है सुनी लदिकारी और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट चैनल स्टुडेंट के नहीं हेल्प यू कैसा हम अच्छे लोग सारे आज का वीडियो के इन बहुत ही कास बहुत ही स्पेशल होने वाला है और बार की तरह ह आज की वीडियो में डिसकस करने वाले हैं बीटेक कोर्स के बारे में जी हाँ पिछला वीडियो कुछ दिन पहरे जो मैंने वीडियो बनाया था कि 12th साइंस के बाद क्या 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 केरियर ऑप्शन्स है उस वीडियो के नीचे बहुत बच्चों ने कमेंट करे थे कि सर हमे 12th साइंस के बाद बीटेक करना है, बैचलर ओफ टेकनलोजी कोर्स को पर्सु करना है तो क्या इसकी डिटेल्स हैं हमें कुछ भी आइडिया नही थो प्लीज हमें डिटेल्स दीजिए तो आपने कुश्चन करा आपने कमेंट करा और मैंने आपके लिए वीडियो हाजिर कर बहुत सारे हमारे पास option है, हम commerce field में भी जा सकते हैं, क्योंकि science के बच्चे के पास यह option रहता है, कि वो commerce के B.com, B.B.A. जैसे courses कर सकता है, या फिर हम B.E. कर सकते हैं, B.T.E. कर सकते हैं, B.C.A. तक भी जा सकते हैं, तो B.T.E. क्या खासियत है, क्या course content है, eligibility क्या है, top colleges कौन से हैं, entrance examination कौन से हैं, जितने भी आपके दिमाख में questions हैं, B.T.E. को लेके, सारे के सारे sort out होने वाले हैं, आज के वीडियो में, चलिए, बिना time waste करते हैं, start करते हैं, वीडियो, सबसे पहले, full form, जो आपको पता लगी गई होगी, bachelor of technology, क्या होती है, bachelor of technology, B.T.E. के full form, course का level है bachelor's level, that means, 12th के बाद, जो भी आप undergraduate course करते हैं, उसको क्या बोलते हैं, bachelor level, उससे उपर का course, UG level, post graduate level, या master's level बोलते हैं, yes or no, चलिए, course की duration, देखे, B.T.E.C. हमारा 4 साल का होता है, majority of the other degrees, जो commerce या arts stream में होती है, वो 3 साल की होती है, लेकिन हमारा B.T.E.C. 4 साल का undergraduate course है, अच engineering में, उनके लिए B.T.E.C. उनके लिए B.T.E.C. 3 साल का हो जाएगा, या अदर clear हो रहा है, चलिए, admission process कैसे होता है, देखे, entrance examination based होता है, जादा तर colleges आजकल, या तो national level entrance examination के basis पे लेते हैं, admission, या फिर खुद का ही entrance examination लेते हैं, उसके basis पर आपको admission देते हैं, नहीं तो, छ merit based भी, that means, 12th की percentage based भी आपका admission ले लेते हैं, या अदर clear हो रहा है, चलिए, examination type जैसे ही आपका admission होता है, examination की बात करें, तो semester system होता है, that means, साल में, दो बार आपका examination होते हैं, eligibility की बात करें, कौन बच्चे, B.T.E.C. कर सकते हैं, देखे, बच्चो, 10 plus 2, 12th आपका complete होना चाह है, minimum 50% होने चाहिए, और PCM, physics, chemistry, mathematics as a core subject आपका होना चाहिए, यहाँ दा clear हो रहा है, चलिए, average course की fee कितनी है, देखे, depend करता है, किन colleges में आप admission लेते हैं, बहुत अच्छे colleges में जाएंगे, जहाँ पर infrastructure अच्छा है, hostel facility है, तो यह सारी चीज़े depend करता है, उस college की fees कितनी चा about 40,000 से लेकर, 40,000 से लेकर 2 lakh, हर year आपसे fees charge करी जा सकती है, various colleges द्वार, right, तो near about 4 साल का अगर है, और 1,00,000 fees लेके चल रहे हैं, तो 4,00,000 के near about आपका BTEC का course पढ़ता है, clear हो रहा है बच्छों, चलिए, starting salary कहीं ना कहीं, BTEC कभी ना कभी तो खदम करेंगे आप, right, 4 साल, 5 स उसके बाद जब आप job करेंगे, तो near about 5 से 10 lakh पर एनम का आपका package बन सकता है, depending upon the nature of job that you are doing, or the specialization that you are securing, जिस specialization of nature की job करेंगे आप, उस पर depend करता है, the amount of salary that you will be receiving, और initial way में salary थोड़ी कम ही मिलेगी, जैसे ऐसे experience होता जाएगा, then the sky is the limit, right, चलिए, entrance examination भी बात करेंगे बच्च जानना, एक तो होता है, national level का entrance examination, जिसके basis पर majority of the colleges admission देते हैं, जैसे J.E.Mains और advanced हो गया, नहीं तो, अपने-पने state के जितने भी university है, topmost, अपना खुद का entrance भी लेती है, उसके basis पर भी admission देती है, देख रहते हैं, देखे, J.E.Mains और J.E.Advance आप जानते हैं, बहुत ही, ज admission देती है, V.I.T. Weller, Institute of Technology जो है, वो V.I.T.E.E. खुद का entrance लेती है, M.H.S.E.T. महराष्टर के, जितने भी engineering, top engineering college है, उसमें M.H.T. सेट करके, एक examination होता है, उसके basis पर आपको admission मिलता है, BID.S.E.T., Bilda Institute का हमारा entrance examination है, आगे देखते हैं, U.P.S.E. उतर परदेश का state entrance examination है, जिसके basis पर आपको U.P. के top B.Tech colleges में admission मिलता है, यह हमारा Manipal University का M.U.O.A.T. entrance examination है, यह हमारा आगया Symbosis का S.E.T., IP University, इंदरप्रस University का I.P.U.S.E.T. है, और तेलगना जो state है, तेलगना जो वहांके universities वगरा है, उनका TS set करके examination होता है, तो आप various colleges, डिपेंड करता है किन colleges मे आप admission लेना चाहते हैं, make sure करिए, आप उनकी website को visit करें, वहाँ पर clearly mention करा गया है, कि हम किसके basis पर आप बच्चों को admission देते हैं, और आप उस admission या उस examination की तयारी पे लग जाए, और majority of the entrance examination के मेरे वीडियो बने वे हैं, तो उस entrance examination के नाम बाय सुनी लदिकारी, आप search कर सकते हैं YouTube पे, आपको हो सकता है, most probably वीडियो मिल जाए, अगर नहीं मिलता, तो मुझे comment कर सकते हैं, मैं हो सके तो अगला वीडियो आपको उसका बना दूँगा, जिसके आप demand करेंगे, चलिए, आगे देखते हैं, specialization देखिए, MBA अगर आपने थोड़ा बहुत idea हो, नहीं होगा अगर BBA का idea हो, तो वहां पर भी दो चीज़े हैं होती है, एक होता है pass course, एक होता है honors, honors में क्या होता है देखे बच्चा लोगों, यहां पर honors में specialization आपको मिलती है, जिसे BSC में मिलती है, अगर science की बात करें, तो BSC आप chemistry से कर सकते हैं, physics से कर सकते हैं, mathematics से कर सकते हैं, तो वो provide कराते हैं, मैंने आपा top most specialization brick लगी है, जो की बहुत famous है, majority of the students वो करना चाहते हैं या कर रहे हैं, जैसे की, aeronautical engineering हो गया, automobile engineering, biotechnology engineering, civil engineering, computer science engineering, electrical engineering, mechanical engineering, और marine engineering, ऐसे करके near about 80 plus specialization है, आपको पता करना पड़ेगा, जिस college में आप admission ले रहे हैं कि आपको, उस college में कौन-कौन से specialization provide कराई जा रही है, देखिए, specialization का चुनाओ या selection कैसे करना है, उस specialization में आपको b.tech करना है, जिससे related आपने carrier अपना सोच रखा है, आपको अगर एक construction engineer बनना है, तो आप किस में कर सकते हैं, आप civil में कर सकते हैं, right, marine से related अगर करना है, तो marine engineering, automobile से related carrier बनाना है, तो automobile engineering में कर सकते हैं, तो अपनी relevant जो भी पसंदीदा कोई भी एक specialization में b.tech 4 साल का अपना complete कर सकता है, कोई confusion, चलिए, b.tech के topmost colleges की बात कर लेते हैं, देखे, बहुत सारी colleges हैं, पुरे इंडिया भर में, जो कि आपको b.tech की degrees offer कर लें, लेकिन, देखे, महीने क्या रखता है, महीने ये रखता है, कि आप कितने अच् placement आपको वो college provide कर आएगा, right, topmost की बात करें, तो obvious सी बात है, सारे IIT जो है, IIT कानपूर, IIT खरकपूर, Bombay, Madras, दिल्ली, BHU, रुड की, इस सारे topmost b.tech के colleges हैं, जो कि आपको various specialization में b.tech degree को offer करते हैं, अगर other than IIT की बात करें, तो NIT बहुत famous है, जितने भी NITs वगरा है, NIT Rangel हो गई, NIT अलाबाद हो गई, BITS, Pilani हो गया हमारा, जादोपो universities, Wellour Institute of Technology, ऐसे करके बहुत सारे colleges हैं, अगर अलग से मनलब को आप 20-30 का वीडियो चाहते हैं, तो आप comment कर सकते हैं, या फिर specialization में किसे specific specialization के उपर अगर आप वीडियो चाहते हैं, तो उसके लिए भी comment कर सकते हैं, मैं अलग से आपके लिए वीडियो बना दूँ, तो ये था, rough idea आपको लग गया होगा कि क्या-क्या होता है, BITEC में, क्या-क्या आपको specialization होती है, specialization के according ही आपके subject define होते हैं, अच्छा लोगो, right, automobile engineering अगर आपने choose करिये, तो उससे related ही आपके subject होंगे, उससे related ही ये ही होता है, right, तो आपको rough idea लग गया होगा, क्या-क्या चीज़े होती हैं, 12 बाद आपको क्या-क्या चीज़े करनी है, अगर topmost, IITs वगएरा, NITs वगएरा, या topmost colleges में admission लेना है, तो आपको entrance examination को crack करना पड़ेगा, अच्छी rank हासिल करने पड़ेगी, top 100, top 50, top 10 में आ प्लेबल है, placement का क्या scenario रहता है, क्या-क्या, कौन-कौन से ऐसी companies है, जिसमें आप job कर सकते हैं, कौन-कौन से इंडिया में ऐसी famous company है, जो कि आपको BTEC से related बच्चों को job provide कराती है, तो उसका वीडियो हम next define कर लेंगे, next बनाते हैं उसका वीडियो, उमीद कर रहा हूं, आज like, share, subscribe करके जाएगा, thank you so very much for watching.